ये सवाल देखना चार नंबर का है 2019 में आया है। तो इस टाइप का सवाल ये भी आता है। ये देखना यहाँ से लिखा है वक्र एक्स घात दो बटे तीन प्लस वाई घात दो बटे तीन बराबर दो के बिंदु वन वन पर स्पर्श रेखा तथा अभिलंब का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो याद रखना इसके लिए इसमें क्या करना रहेगा, हमेशा एक बार अवकलन करते, बस इतना याद रखना। क्या करना है, एक्स के सापेक्ष सबसे पहले तो अवकलन करना, उसके बाद आगे बात बनेगा। अभी देखो ये क्या हो जाएगा, सबसे पहले जो प्रश्न दिया है ना उसको एक्स के सापेक्ष अवकलन करना। ये लिखा है एक्स की घात दो बटे तीन प्लस वाई की घात दो बटे तीन बराबर दो हो गया। इसको हम एक्स के सापेक्ष अवकलन करते हैं। देखो एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर अब देखो अवकलन करते हैं तो क्या हो जाएगा, ऐसे डी बाई डी एक्स लिखते हैं, d by d x x की घात दो बटे तीन plus d by d x y की घात दो बटे तीन बराबर डी बाई डी एक्स कितना हो गया दो। अब देखो एक्स और एक्स है तो डायरेक्ट होता है n x n minus one, याद रखना फार्मूला। तो क्या हो जाएगा दो बटे तीन एक्स दो बटे तीन माइनस वन। अब देखो यहाँ एक्स है यहाँ वाई है, तो एक चीज याद रखना फार्मूला वही लगाना, दो बटे तीन वाई दो बटे तीन माइनस वन। लेकिन याद रखना यहाँ डी बाई डी एक्स फिर से लिखना और यहाँ पर जो वाई है उसको लिख देना, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एक्स के सापेक्ष ये वाई है तो नहीं होता, तो ये डायरेक्ट इसको मान के बनाते हैं। तो यहाँ पर देख लेना d y by d x क्यों आया। अभी देखो बराबर ये दो है ना, तो दो अचल राशि है और उसका अवकलन होता है जीरो। तो ये हो गया देखो दो बटे तीन एक्स, यहाँ हम गुणा करेंगे तीन एकम तीन और तीन में से दो गया एक बटे तीन, और तीन बड़ा है इसलिए क्या हो जाएगा माइनस। ये भी सेम होगा दो बटे तीन वाई, तीन एकम तीन और तीन में से दो गया एक बटा तीन और तीन बड़ा इसलिए minus, d y by d x बराबर क्या हो जाएगा जीरो। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको रहने देना, दो बटे तीन वाई की घात माइनस एक बटे तीन d y by d x बराबर, इसको पक्षांतर कर देना तो ये प्लस रहता है तो प्लस उल्टा क्या हो जाएगा माइनस, तो ये सब इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस दो बटे तीन एक्स माइनस एक बटे तीन, मतलब ये वाले को पूरा इधर ले आना। अब यहाँ से क्या होगा, ये हम d y by d x का मान निकालेंगे, ये d y by d x का, तो d y by d x बराबर हो जाएगा, इसको पूरा छाप देना, ये माइनस दो बटे तीन एक्स की घात माइनस एक बटे तीन हो गया, और ये हो जाएगा बटा, ये वाला नीचे आ जाएगा दो बटे तीन वाई की घात माइनस एक बटा तीन। क्लियर हुआ? ये d y by d x का मान निकाल रहे थे, कहाँ गया नीचे, तो दो बटे तीन दो बटे तीन कट गया। अब ये हो जाएगा d y by d x बराबर, देखो सामने में क्या है माइनस एक्स की घात माइनस एक बटे तीन बटा वाई की घात माइनस एक बटा तीन। क्लियर हो गया?
अब यहाँ पर आगे ध्यान देना, जब भी इस प्रकार ये माइनस में है ना तो इसको प्लस करोगे तो ये ऊपर नीचे हो जाएगा। देखना आगे इसके, अब इसको क्या करना, ये d y by d x हो गया, ये माइनस लिख, देखो ये जब माइनस है ना तो y को ऊपर ले जाना, x को नीचे ले आना। कहने का मतलब इसको हम ऐसे भी लिख सकते थे, x बटे वाई पूरे घात माइनस एक बटा तीन। ध्यान देना दोनों में अगर एक बटे तीन एक बटे तीन है ना तो उसको पूरे घात एक बटे तीन ऐसे लिख सकते हैं। अब यहाँ से क्या करना, y को मैं ऊपर कर रहा हूँ, x को नीचे, तो जब ऐसे ऊपर नीचे करोगे ना तो ये माइनस क्या हो जाता है, प्लस। समझ में आया, y को ऊपर x को नीचे करोगे तो माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। अब देखो ये dy by D x को हम इसको m भी लिख सकते हैं, ऐसा इस प्रकार लिख लेना, बिंदु बिंदु वन वन पर स्पर्श रेखा की प्रवणता, ऐसे लिख सकते हैं, स्पर्श रेखा की प्रवणता। तो ऐसा ज्ञात करो, प्रवणता किसे दर्शाते हैं, एम से, याद रखना प्रवणता किसे दर्शाते हैं, एम से। तो वन वन बोला है तो ये माइनस का माइनस होगा, याद रखना इसको एक्स मानते हैं, इसको क्या मानते हैं, वाई। तो ये जो देखो वाई का मान कितना आया, एक, एक्स का मान कितना आया, एक, और घात में कितना हो गया, एक बटे तीन। देखो प्रवणता को एम से दर्शाए, d y by d x भी लिख सकते हो ना, एम भी लिख सकते हो। देखो ये माइनस का माइनस है, y के जगह एक, x के जगह एक, कहाँ से आया, इन दोनों से आया, और एक घाते में एक बटे तीन। अब एक एकम एक होगा और एक में कुछ भी घात रहे एक ही होता है, तो m बराबर हो गया माइनस वन, याद रखना m मतलब प्रवणता, यहाँ d y by d x भी लिख सकते हो। अभी देखो उत्तर नहीं आया है, प्रश्न में बोला है स्पर्श रेखा का समीकरण, प्रश्न पढ़ लेना। देखो प्रश्न में लिखा है स्पर्श रेखा और अभिलंब का समीकरण, दोनों का अलग अलग फार्मूला होता है, देखना थोड़ा सा अंतर है, बाकी एक जैसे है, देखना। तो इस प्रकार लिखना, बिंदु वन वन पर, ऐसे लिखना, बिंदु वन वन पर स्पर्श रेखा का समीकरण, स्पर्श रेखा का समीकरण। तो स्पर्श रेखा का समीकरण, तो इसका फार्मूला होता है, याद रखना, ये होता है y माइनस वाई वन बराबर m कोष्टक में x minus x one. देखो m के जगह आपको पुस्तक में ऐसे d y by d x भी लिखा रहेगा, हाँ d y by d x मतलब वही है। तो देखो यहाँ से ये हो गया। अब यहाँ पर इसको x मानना, एक्स वन, इसको वाई वन। देखो अब कंफ्यूज नहीं होना ना, यहाँ पर एक्स वाई माने हैं, यहाँ पर इसी क्या मान लेना, एक्स वन और वाई वन। तो वाई हो गया, वाई वन का मान वन, एम, एम का मान क्या आएगा, माइनस वन, एक्स का एक्स ही रहेगा, एक्स वन की जगह क्या लिखेंगे, वन। तो वाई माइनस वन हो गया। देखो एक से कम एक्स, सामने में माइनस, एक एक कम एक, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ से ये हो गया वाई, ये माइनस को उल्टा प्लस, और ये माइनस वन, ये प्लस को उल्टा माइनस बराबर जीरो। जमा के लिख सकते हो एक्स प्लस वाई माइनस दो बराबर जीरो। तो ये पहला उत्तर है। अभी बोला है अभिलंब का समीकरण, तो सेम ऐसी लिखना। अब देखो ये अभिलंब वाला आएगा ना, तो ये याद रखना सेम यही फार्मूला, बस एम की जगह क्या लिखना, माइनस एम लिखना।
तो इसको याद रखना है आपको, ऐसे लिखना फिर से बिंदु, ये हो जाएगा बिंदु, क्या लिखोगे? वन वन पर अभिलंब का समीकरण, अभिलंब का समीकरण, ऐसे लिखना, अभिलंब का समीकरण, ऐसे लिखोगे। तब क्या हो जाएगा देखना, अभिलंब का समीकरण तो फार्मूला वही लगाना, देखो y minus Y one, m के जगह माइनस एम लिख देना और x minus x one, बात समझ में आया? M के जगह माइनस एम लिख देना, ये हो गया। देखो फिर वैसे इसको एक्स वन और इसको वाई वन, ये हो जाएगा y माइनस वाई वन का मान एक माइनस एम का मान क्या माने थे, माइनस वन। देखो इसको याद रखना, ये माइनस एक बटा एम होगा ना, इसको थोड़ा ध्यान देना, ये क्या हो जाएगा, इस प्रकार हो जाएगा, ये y माइनस वाई वन होगा, ये माइनस एक बटा एम और x minus x one, ये याद रखना। हाँ, ये हो जाएगा y, Y one का मान वन, ये माइनस वन हो गया, m का मान माइनस वन और x minus x one का मान वन, क्लियर हो गया। तब ये हो गया y माइनस वन हो गया, एक एक कम एक माइनस माइनस प्लस, तो लिखने की जरूरत नहीं है, क्या बचा x minus one, ठीक, एक को मत लिखना, अब एक एक कम एक वही तो आएगा। ये हो गया, देखो अब जमा के लिख सकती है, y हो गया, ये माइनस वन, ये प्लस को उल्टा क्या हो जाएगा माइनस एक्स, माइनस को उल्टा प्लस बराबर जीरो, प्लस माइनस कट गया तो y minus x बराबर जीरो, ये क्या है इसका आंसर, ठीक। तो याद रखना उसमें फार्मूला में थोड़ा याद रख लेना, ये उसमें m बस रहेगा, इसमें माइनस एक बटा एम होगा अभिलंब वाले में।